अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं chicken bread tikki with vegetables. तो आइए फ्रेंड्स, देखते हैं हम इसके इंग्रेडिएंट्स। तो फ्रेंड्स, मैंने आधा किलो चिकन लिया है, ये हड्डी के साथ वाला चिकन है फ्रेंड्स। और एक बड़ी प्याज को मैंने चॉप किया है ऐसे। एक गाजर लिया है फ्रेंड्स, ऐसे चॉप किए उसको भी स्क्वायर शेप में छोटा छोटा। शिमला मिर्च को भी ऐसे ही चॉप किया है। ब्रेड क्रम्स है फ्रेंड ये, और कोतमीर ली है फ्रेंड्स मैंने थोड़ी। गरम मसाला, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच है, हल्दी आधा चम्मच है, गरम मसाला भी आधा चम्मच है, नमक हम टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे, डेढ़ चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। ये एक प्याज को हमने रफली चॉप किया है फ्रेंड, हमें चिकन बॉईल करने के लिए रफली प्याज चाहिए थी। तो चलिए फ्रेंड्स, हम पहले चिकन को बॉईल कर लेते हैं। चिकन बॉईल करने के लिए पहले हम ले लेते हैं कुकर। हमें कुकर में बॉईल करना है फ्रेंड्स अच्छे से चिकन को। जो हमने रफली प्याज को चॉप किया था वो ले लेते हैं। अदरक लहसुन का पेस्ट हमने डेढ़ चम्मच लिया था, उसमें से अभी हमें आधा ही डालना है फ्रेंड्स। हल्दी पाउडर को पूरा डाल देते हैं अभी। नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग करने के लिए। तो फ्रेंड थोड़ा सा पानी डालते हैं आधा ग्लास के हिसाब से आधा किलो चिकन के लिए। तो अब हम करते हैं चिकन को अच्छे से बॉईल। चिकन को हमें बॉईल करने के बाद देखते हैं इसका आगे का प्रोसीजर क्या है। तो आइए फ्रेंड्स, पहले करते हैं चिकन को बॉईल।
तो फ्रेंड्स आइए चेक करते हैं हमारा चिकन बॉईल हुआ या नहीं अच्छे से। तो फ्रेंड्स देखिए हमारा चिकन अच्छे से बॉईल हो चुका है। हमने पाँच सीटी में चिकन को अच्छे से बॉईल किया है। हमने पाँच सीटी में चिकन को इसलिए बॉईल किया है क्योंकि हमें बोनलेस चिकन करना है। हम ज़्यादा अगर इसे गलाएंगे, ये देखिए फ्रेंड कितना अच्छे से चिकन गल चुका है। हमने इसे इसलिए इतनी देर गैस पर सी कुकर में सीटी पाँच सीटी लगाई है ताकि हमारा चिकन अच्छे से बॉईल हो जाए। ये देखिए फ्रेंड, अब चिकन को अच्छे से छान ले। ये देखिए कितने अच्छे से गल चुका है।
अच्छे से चिकन को छान कर रख ले। और ये जो चिकन का जो पानी बचा है ना फ्रेंड्स, जिसमें अदरक लहसुन का पेस्ट, प्याज, हल्दी, नमक, ये चिकन का सूप बनाने में हम यूज़ करेंगे फ्रेंड्स। जैसे corn chicken soup, veg chicken soup, मैं चिकन सूप की भी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। तो ये पानी को फेंके ना फ्रेंड, इसका सूप वगैरह बनाकर हम इस्तेमाल करें, या तो सिर्फ ब्लैक पेपर और थोड़ा सा सॉल्ट डालकर हम डायरेक्ट भी इसे यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने चिकन को बोनलेस कर लिया है। ये देखिए फ्रेंड, मैंने ऐसे पूरा चिकन एक तरफ करके, और ये इतनी हड्डियाँ निकली है फ्रेंड्स। देखिए मैंने कितने अच्छे से चिकन अलग कर लिया है हड्डियों से। आप भी ऐसे ही करें, चिकन वेस्ट ना करें। अगर हम चिकन ज़्यादा वेस्ट करेंगे तो हमारी टिक्की कम बनेगी। ये चिकन को फ्रेंड्स मैंने पूरा अच्छे से निकाल कर बोन से बोनलेस कर लिया है और मैंने इसको चॉपर में चॉप किया है और इतनी हड्डियाँ निकल आई है। ये चॉपर से मैंने चॉप किया है फ्रेंड्स चिकन को बोनलेस करने के बाद। ध्यान रखें कि चिकन में एक भी हड्डी ना जाए, वरना हमारी टिक्की का टेस्ट बिगड़ जाएगा। ये साइड में रखते हैं और अब हम स्टफिंग बनाने बना लेते हैं। स्टफिंग बनाने के लिए पहले थोड़ा सा तेल ले फ्रेंड्स। हमें सब्जियों को बटर में ही अच्छे से फ्राई करना है। हम थोड़ा सा तेल इसलिए डालें ताकि बटर हमारा जले ना। बटर को हमें अच्छे से मेल्ट कर लेना है फ्रेंड्स। बटर जैसे ही मेल्ट हो जाएगा तो हम वेजिटेबल को रोस्ट करेंगे। अच्छे से फ्राई कर लेना है। बटर हमारा अच्छे से मेल्ट हो चुका है फ्रेंड्स। अब हम डालते हैं प्याज, जो कि हमने स्क्वायर शेप में चॉप की थी। प्याज को हमें अच्छे से ब्राउन कर लेना है फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, प्याज को अच्छे से ब्राउन कर लेना है फ्रेंड्स हमें। गाजर को भी इसी के साथ पकाना है फ्रेंड्स। प्याज और गाजर हम स्टेप बाय स्टेप डालेंगे तो धीरे धीरे हमारी सारी सब्जियां फ्राई होती जाएंगी।
प्याज को हमने पहले थोड़ा ब्राउन किया फ्रेंड, उसके बाद हमने गाजर को डाल दिया है। ब्राउन यानी हमें बहुत ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, बस रोस्ट कर लेना है। प्याज का पानी ख़त्म कर लेना है। हमें इसका कलर चेंज होने तक नहीं पकाना है। अब डाल देते हैं शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को भी अच्छे से फ्राई कर लेना है फ्रेंड्स। सारी सब्जियों को अच्छे से फ्राई कर लेना है हमें। अभी अदरक लहसुन का पेस्ट डालते हैं फ्रेंड, जो कि हमने आधा रखा था, आधा हमने चिकन बॉईल करने में यूज़ किया था। अदरक लहसुन के पेस्ट में सब्जियों को फ्राई कर लेते हैं। सब्जियों में अच्छे से अदरक लहसुन का पेस्ट को हमने फ्राई कर लिया है। अब डालते हैं लाल मिर्च पाउडर, जो कि हमने दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर ली थी फ्रेंड। अच्छे से लाल मिर्ची के पाउडर को भी सब्जियों के अंदर हमें फ्राई कर लेना है, अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देखिए अभी हमारी कितनी कलरफुल सब्ज़ी लग रही है ना फ्रेंड्स। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करना फ्रेंड्स, और सब्जियों को भी ऐसे ही स्क्वायर शेप में चॉप करना, जो कि हमारी टिक्की में बहुत अच्छी लगती है और टेस्ट भी अच्छे से आएगा। चिकन को भी हम डाल लेते हैं फ्रेंड। चिकन को भी सब्जियों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। गरम मसाला पाउडर वन टेबलस्पून लिया था, वो भी डाल देते हैं। अच्छे से मिक्स कर ले। ये देखिए फ्रेंड्स कितनी अच्छी लग रही है ना हमारी कलरफुल स्टफिंग। थोड़ा सा नमक डालते हैं फ्रेंड्स। चिकन बॉईल करने में भी हमने नमक डाला था, लेकिन अभी सब्ज़ी वगैरह वो हिसाब से मैंने थोड़ा सा नमक और डाला है। आप आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक ले फ्रेंड्स। मैंने 250 ग्राम चिकन का बनाया है फ्रेंड्स। अगर आप चाहें तो इसे कम चिकन में भी थोड़ा भी बना सकते हैं, आपके हिसाब से बनाइए। अब हम थोड़ा इसे स्लो गैस पर ढककर पकाते हैं।
आइए देखते हैं हमारी सब्ज़ी। वाह फ्रेंड्स, देखिए कितनी अच्छी लग रही है हमारी सब्ज़ी। चिकन के साथ पूरी स्टफिंग अच्छे से तैयार हो चुकी है हमारी। इतनी प्यारी कलरफुल सब्ज़ी लग रही है फ्रेंड्स। अब डालते हैं दो चम्मच टमाटो सॉस। टमाटो सॉस को भी हमारी स्टफिंग में अच्छे से मिक्स कर ले। ये देखिए फ्रेंड्स, कितने अच्छे से हमारी स्टफिंग तैयार हो चुकी है, बिल्कुल अच्छे से बन चुकी है। जो बची हुई कोतमीर थी थोड़ी सी, वो भी डाल दी हमने। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लें। हमें स्टफिंग को ठंडा करके इसकी टिक्की बनानी है फ्रेंड्स। आइए फ्रेंड्स, हमारी स्टफिंग भी ठंडी हो चुकी है। अब हम बनाते हैं इसकी टिक्की। टिक्की बनाने के लिए हमें ब्रेड्स के ब्रेड ली है फ्रेंड हमने, उसके साइड के कॉर्नर्स को हमें अच्छे से कट कर लेना है। ऐसे से साइड्स कट कर ले ध्यान से फ्रेंड। इसका साइड कॉर्नर हम कट करते वक्त हमारा ब्रेड भी टूटने के चांसेस होते हैं, तो हमें ब्रेड फ्रेश लेना है। अगर हम ब्रेड फ्रेश लेंगे तो हमें कट करने में प्रॉब्लम नहीं होंगी और हमारा ब्रेड टूटेगा भी नहीं। और ये ब्रेड के जो साइड से जो कॉर्नर बचते हैं फ्रेंड, इसे फेंकना नहीं है, इसे सुखाकर हम ऐसे ब्रेड क्रम्स बनाएंगे। और ब्रेड क्रम्ब बनाएंगे तब इसे थोड़ा दरदरा ही पीसना है, हमें बारीक नहीं करना है। बाकी के स्लाइसेस मैंने कट करके रख लिया था फ्रेंड। तेल भी अच्छे से गर्म हो चुका है फ्रेंड्स। अब बनाते हैं टिक्की। टिक्की बनाने से पहले हमने ब्रेड के कॉर्नर्स को कट कर लिया था। ब्रेड को डिप करते हैं पानी में, थोड़ा ही डिप करना है फ्रेंड्स, ज़्यादा डिप ना करें वरना हमारा ब्रेड ज़्यादा गीला हो जाएगा और हमारी टिक्की अच्छे से नहीं बनेगी, फट जाएंगी। स्टफिंग ध्यान से भरे फ्रेंड्स, ज़्यादा भी ना भरे कम भी ना। ज़्यादा भरेंगे तो टूट जाएंगे और कम भरेंगे तो ब्रेड में टेस्ट नहीं आएगा, बस इतना ही। देखिए फ्रेंड्स, दो चम्मच फुल में ही बहुत अच्छी टिक्की हमारी बन जाती है। देखिए देखिए ऐसे प्रेस करें दोनों हाथों से, एक्स्ट्रा पानी जो है वो निकल जाएगा बाहर और हमारी टिक्की भी अच्छे से शेप ले लेंगी। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए कितनी अच्छी बन चुकी है हमारी टिक्की। अब हम इसे ब्रेड क्रम्स में अच्छे से नीचे ऊपर से ब्रेड को पूरा टिक्की पर लगा लेते हैं फ्रेंड्स। देखिए कितने आसानी से हमारी टिक्की को ब्रेड क्रम्स लग चुके हैं। अब हम इसे फ्राई करते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए बिल्कुल ऐसे ही। मैं इसे शैलो फ्राई कर रही हूँ फ्रेंड, डीप फ्राई नहीं कर रही हूँ। डीप फ्राई में भी अच्छा टेस्ट आता है, शैलो फ्राई में भी आता है। आप आपके हिसाब से फ्राई के कीजिए। बाकी टिक्की भी बना लेते हैं। देखिए फ्रेंड, ऐसे प्रेस करके इसे शेप देना है और एक्स्ट्रा पानी भी हमें बाहर निकाल देना है। दोनों हाथों की मदद से इसे दबाकर इसे एक्स्ट्रा पानी बाहर निकाल ले। कितनी आसानी से और कितनी झटपट बन रही है फ्रेंड्स हमारी टिक्की, देखिए। ये देखिए, ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है फ्रेंड, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और ब्रेड क्रम्स को दरदरा ही पीसिए फ्रेंड, उससे हमारी टिक्की ज़्यादा कुरकुरी और क्रिस्पी बनेगी। अगर हम ज़्यादा बारीक कर लेंगे तो हमारी टिक्की क्रिस्पी नहीं बनेगी। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड, ये बहुत ही टेस्टी होती है। इसे हमें बीच-बीच में पलटाते रहना है। बाकी की टिक्की भी बना लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी टिक्की भी अच्छे से फ्राई हो रही है और हम बाकी की टिक्की भी बना रहे हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने बाकी की टिक्की भी बनाकर फ्राई कर लिया है। देखिए कितनी क्रिस्पी नज़र आ रही है हमारी टिक्की। चिक बॉयल चिकन और वेजिटेबल्स के साथ इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही टेस्टी लगता है फ्रेंड्स। दोनों बहुत, मैंने चिकन बॉयल चिकन लिया, चिकन को बॉईल करके इसकी स्टफिंग तैयार की है फ्रेंड्स। आप बोनलेस चिकन, मैंने इससे पहले बोनलेस चिकन लेकर ही भी बनाया था, पर उतना टेस्ट नहीं आया था, इसीलिए मैं ऐसे ही बनाती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, हमारी टिक्की भी फ्राई हो चुकी है। अब हम इसे एक एक करके निकाल लेते हैं। एकदम आराम से निकाले फ्रेंड्स, हमारी टिक्की टूटने ना पाए।
पलटा ले फ्रेंड, जो अगर थोड़ा रह चुका है तो। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छे से ब्राउन हमारी टिक्की हो चुकी है। वाह, देखिए फ्रेंड कितनी क्रिस्पी लगी रही है ना। आप भी इसी तरीके से बनाइए जैसे मैंने बनाया है। गैस को बंद कर देते हैं फ्रेंड। देखिए फ्रेंड कितनी क्रिस्पी टिक्की हमारी बनी है। ये देखिए कितनी क्रिस्पी हमारी टिक्की बनके तैयार हुई फ्रेंड। और ये भी देख लिए, सारे टिक्की हमारे ऐसी क्रिस्पी और क्रंची बनी है। बहुत कुरकुरा सा टेस्ट है फ्रेंड इसके अंदर और ये बहुत ही टेस्टी होती है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए फ्रेंड, ये देखिए फ्रेंड कितनी प्यारी लग रही है हमारी रेसिपी। हमारी डिश कितनी अच्छे से बन के तैयार हो चुकी है फ्रेंड्स। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो मेरी रेसिपी को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि मैं ऐसी और भी अच्छी अच्छी वीडियो आप तक ला सकूँ। Thank you friends watching for my channel. Thank you. Bye friends.